उत्राखन के मसूरी घुबने आएं दो युवा करीब 120 मीटर घहरी खाई में गिर गए आपको बता दी हैं कि इगटना शहर के हाती पाव मार्क माइन्स के पास हुई जहां दो यूपकों के पैर फिसलने से वो घहरी खाई में गिर गए इसकी सूचना इस्ताने लोगों ने म मसूरी पुलिस और SDRF को दी बताया जारा है कि अंधेरे में युपकों के पैर फिसलने से वो घहरी खाई में गिर गए वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुँची SDRF की टीम ने काफी मशकत के बाद रेस्क्यू कर युपकों को बाहर निकाला जिसके बाद 108 की मदस से दोन युपकों को अस्पताल में भटती कराया गया इस दोरान मामले की चानकारी देते हुए SDRF है कॉंस्टेवल मनोज जोशी ने बताया कि जिला नियंतरन कक्ष देरादून द्वारा SDRF को सूचना दी गई कि मसूरी हाती पाउं मार्ग पर लंभी दार माइन्स के पास दो य मेतरित में SDRF की टीम घटना इस दल के लिए रवाना हुई बताया जा रहा है कि दोनों युवक अंधेरे में पैर फिसलने के कारण दुर घटना का शिकार हो गए और करीब 120 मीटा घहरी खाई में गिर गए ऐसे में घहरी खाई और अंधेरे होने के कारण SDRF की टीम को रेस्क्यू करने में काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा वही टीम ने दोनों युवकों को रेस्क्यू कर 108 की मदद से प्रात्मिक इलाज के लिए हॉस्पिटल भिजवाया जहां दोनों का इलाज किया ज जारा है